So guys, आज मैं आप सबको देने वाला हूँ, कुछ Minecraft के modes and add-on, जो हर Minecraft player के पास होने ही चाहिए, और जिसके पास नहीं है, उनके लिए मेरे पास एक ही message है So hey everyone, आप सबका स्वागत है मेरे brand new video में, तो वीडियो को start करने से पहले, चैनल पे नए हो तो subscribe करो और वीडियो को like करना भी मत बूलना, तो चलो अभी वीडियो को start करते है So number 1 पे राता है F5 mode, वैसे तो इस mode को बच्चा बच्चा जानता है तो इस mode से आप one click में first person से third person में आ सकते हो और इस button से आप अपना game mode भी one click में change कर सकते हो So हमारा अगला mode है dynamic lights, इस mode में बस आपको behavior pack ही मिलता है और इस mode के लिए आपको experimental भी on करने की जरू नहीं है Normally torch को हाथ में पकड़ते ही ये glow करेगी और torch के अलावा lectern और game fire भी glow करती है बस इस mode में एक ही problem है कि हम इसको अपने left hand में नहीं पकड़ सकते बाकी ये mode मुझे personally बहुत अच्छा लगा है तो अभी चलते हमारे next mode की तरफ तो हमारा ये mode pvp player के लिए बहुत useful है तो ये mode on करने से आपके player के hearts दिखेंगे और आपने कौन सा armor पेहना है वो भी दिखेगा तो इस mode में आप chunk भी देख सकते हो लेकिन पता नहीं मेरे minecraft में तो ये नहीं चल रहा आप सब comment में बताओ के आपके minecraft में तो ये work कर रहा है की नहीं और हाँ इस mode में shield को लगाते ही आपकी shield नीचे की और दिख जाएंगी तो आगे चलते हैं हमारे next mode की और तो हमारा next mode है F animation इस mode को डालते ही आपके player में कुछ अलग ही जाना जाती है वो सीधा हवा उसे बाती करने लग जाता है इस mode में fighting, swimming और आप गिर जाओ तो उसका भी animation है और बहुत सारे animation इस mode में है तो आगे बढ़ते हैं हमारे next और last mode की तरफ तो हमारा last mode है XP chest इस mode का काम इसके नाम की तरह ही है इस mode में आपको 3 XP chest मिलेगी तो सबसे पहले है हमारी normal XP chest इस XP chest से आप और आपके दोस्त दोनों XP save कर सकते हैं और XP को return लेने के लिए आपको एक बार बस crouch करना है और chest पर click करना है फिर आपको जितनी भी XP चाहिए वो आप ले सकते हो तो हमारा second XP chest है private chest इस XP chest को जो लगाएगा वही इससे XP save कर सकता है और XP ले सकता है तो हमारा last XP chest है ender XP chest इसका काम ender chest की तरह ही है इससे हम कहीं भी XP save कर सकते हैं और ले सकते हैं तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं अकले तभाईदर वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई अज के लिए फिर हाल इतना ही आपकी तरह मैं भी मायूस हूँ लेकिन उमीद पर दुनिया कायम है दिल दुखा है लेकिन तूटा तो नहीं है और उमीद का दामन छूटा तो नहीं है इसलिए आज के लिए इतना ही